नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dtdc courier franchise के बारे में। दोस्तों, dtdc courier कंपनी बहुत बड़ी कुरियर कंपनी है जो सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि वर्ल्ड में फैली हुई है, जो लगातार बढ़ती जा रही है। हर शहर में इसके एक से ज़्यादा फ्रेंचाइजी मॉडल आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर कोई इस कंपनी की फ्रेंचाइजी लेकर business स्टार्ट करना चाहता है तो इसके मॉडल क्या-क्या हैं, कितने तरह के फ्रेंचाइजी दिए जाते हैं, इन्वेस्टमेंट कितना होता है, प्रॉफिट कितना होता है, क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, ए टू जेड सब जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि dtdc courier कंपनी है क्या। तो ये प्रोडक्ट सप्लाई करने वाली कंपनी है, कुरियर पहुंचाने वाली कंपनी है। जैसे कि अमेज़न, फ्लिपकार्ट से अगर कोई प्रोडक्ट मंगाया आपने तो वो डीटीडीसी के ज़रिए आएगी, आप तक पहुंचेगी। और भी कई तरह के प्रोडक्ट कुरियर के ज़रिए आप तक पहुंचती है। पब्लिक अगर आपका कोई अपना है, कोई आपको कुछ भेज रहा है तो, या आपने किसी को भेज भेजना है तो भी। तो कहने का मतलब है कि कुरियर जो है वो ये कंपनी कुरियर पहुंचाने का काम करती है, कुरियर पहुंचाने का काम। लाखों के आइटम्स हर रोज़ ये कंपनी जो है डिलीवर करती है। तो फ्रेंचाइजी इस कंपनी की अगर आप लेना चाहते हैं तो कैसे लेंगे और क्या-क्या चाहिए होगा। तो इस कंपनी की फ्रेंचाइजी लेकर business स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक ऑफिस चाहिए, गोदाम चाहिए business स्टार्ट करने के लिए। वहाँ पे कुछ सामान भी आपको चाहिए, जैसे कि कंप्यूटर चाहिए होगा, प्रिंटर चाहिए होगा, स्कैनर चाहिए होगा, बारकोड स्कैनर चाहिए होगा, इंटरनेट कनेक्शन चाहिए होगा, टेबल चेयर चाहिए होगा, ये सब चीज़ें आपको चाहिए। साथ ही स्टाफ चाहिए होगा वहाँ पे ऑफिस में काम के लिए भी और डिलीवरी बॉयज़ के तौर पर भी, तो ये भी आपको चाहिए होगा। अब डिलीवरी करने के लिए गाड़ी की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो अगर आपके पास खुद की गाड़ी है तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप जो है मंथली रेंट के हिसाब से भी आप गाड़ी रख सकते हैं। और डिलीवरी बॉयज़ की तो गाड़ी की आपको ज़रूरत है नहीं, क्योंकि वो लोग खुद ही अपना बाइक स्कूटी लेकर आएंगे और अपना डिलीवरी का काम करेंगे। बड़ी गाड़ी की आपको ज़रूरत है, अगर आप उसमें असमर्थ हैं, इस वक्त आपके पास गाड़ी नहीं है, तो आप रेंट पे भी ले सकते हैं। अब अगर आप जो जगह ले रहे हैं, जो ऑफिस, जो गोदाम आप ले रहे हैं स्टार्ट करने के लिए, वो कम से कम कितना स्पेस आपको चाहिए होगा। तो देखिए, तीन तरह के जो फ्रेंचाइजी मॉडल हैं उस पे निर्भर करता है कि आपका स्पेस कितना आपको चाहिए होगा, कितना जगह चाहिए होगा, और साथ ही इस पे भी निर्भर करता है कि कितना इन्वेस्टमेंट आपको करना होगा। जो फ्रेंचाइजी प्लान आप लेंगे उसके हिसाब से आपको जगह और इन्वेस्टमेंट आपको उस हिसाब से बताया जाएगा, उस हिसाब से आपको पूरा करना होगा। अब कंपनी जो है वो फ्रेंचाइजी तो आपको देती है तीन तरह के, मैंने आपको बता दिए। आगे बताऊंगा कि वो तीन तरह के जो फ्रेंचाइजी हैं वो कौन से हैं, लेकिन फ़िलहाल ये जान लीजिए कि फ्रेंचाइजी लेने के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स के रूप में क्या-क्या चाहिए होगा। तो आईडी प्रूफ के रूप में आधार कार्ड आपको चाहिए, पैन कार्ड चाहिए, वोटर कार्ड चाहिए होगा। एड्रेस प्रूफ के तौर पर भी यही चीज़ें चाहिए होंगी। साथ ही photo, email ID, phone number ये भी आपको चाहिए होगा। साथ ही जीएसटी नंबर, जीएसटी रजिस्ट्रेशन आपको चाहिए। इसके अलावा अगर कुछ और डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए तो वो ये है कि अगर आप जो शॉप, जो ऑफिस, जो गोदाम आप लेके business स्टार्ट कर रहे हैं वो आपका खुद का है तो उसके डॉक्यूमेंट्स, और अगर आप रेंट पे लेके उस जगह पे स्टार्ट कर रहे हैं तो उसका जो रेंट वाला एग्रीमेंट है वो, ये सब भी आपको चाहिए होगा। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की, और यहीं पर आपको ये भी बताऊंगा कि इन्वेस्टमेंट में आपका जो है किस फ्रेंचाइजी मॉडल पे कितना आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो जो तीन तरह के मतलब फ्रेंचाइजी मॉडल हैं उसके हिसाब से आपका इन्वेस्टमेंट भी आपको बता देंगे और कौन से फ्रेंचाइजी मॉडल है वो भी बता देंगे। तो चलिए जान लेते हैं। तो देखिए, पहला जो है जिसे ग्रेड ए के तौर पर मैंने रखा है वो है मॉडल franchise प्लान। इसके तहत आपको डेढ़ लाख का इन्वेस्टमेंट करना होगा और चार कर्मचारी तो कम से कम आपको रखने होंगे। दूसरा है ग्रेड बी, जिसको मैंने नाम दिया है एंटरप्राइजेस फ्रेंचाइजी। मैंने नहीं दिया है, एक्चुअली कंपनी DTDC ने नाम रखा है एंटरप्राइज franchise प्लान, जिसके तहत जो है एक लाख रुपए आपको इन्वेस्टमेंट करने होंगे और तीन कर्मचारी आपको चाहिए होगा। तीसरा जो इनका franchise प्लान है वो है डिलीवरी franchise प्लान। इसके तहत पचास हज़ार रुपये आपको इन्वेस्ट करने होंगे और दो कर्मचारी कम से कम आपको रखने ही होंगे। कंपनी जो है सिक्योरिटी डिपॉजिट के तौर पर भी आपको पैसा जमा करने को कहती है, वो भी आपको करना होता है, और रॉयल्टी फीस वगैरह, मार्केटिंग कॉस्ट, ये सब जो है, इस सब का थोड़ा सा आपको खर्चा पड़ जाता है। अगर कहने का मतलब है कि इतना जो मैंने आपको ग्रेड के हिसाब से बताया, तीन तो franchise प्लान बताया, इसमें ही आपको जितना मैंने बताया कम से कम में आपको इतना इन्वेस्ट तो करना ही होता है। अब प्रॉफिट मार्जिन की अगर बात करें तो इन तीनों के हिसाब से आप जो है साल के अच्छे खासे इनकम आप कर लेंगे। आप जो इन्वेस्टमेंट करके तीनों का आप जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो एक साल के अंदर इजीली आप जो है वो अप, अपना इन्वेस्टमेंट जो है इजीली निकाल लेंगे और साथ ही मंथली भी अच्छा इनकम आपका हो जाएगा। फॉर एग्जांपल, अगर ग्रेड ए के तहत आपने फ्रेंचाइजी मॉडल लिया है तो आप डेढ़ लाख रुपया प्रति माह आराम से कमा सकते हैं। अगर ग्रेड बी के तहत आपने फ्रेंचाइजी मॉडल लिया है तो पचहत्तर हज़ार रुपये प्रति माह इजीली कमा सकते हैं। और अगर ग्रेड सी के तहत आपने फ्रेंचाइजी मॉडल लिया है तो चालीस हज़ार तक प्रति माह इजीली कमा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि इस business को स्टार्ट करने के लिए, इनकी फ्रेंचाइजी लेने के लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, कहाँ से कर सकते हैं। तो इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आपको जाना होगा और ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। वहाँ पे ऑप्शन होता है और उस हिसाब से आप जिस भी तरह का फ्रेंचाइजी मॉडल लेना चाहते हैं उसके हिसाब से आपको अप्लाई करना होता है, जो भी प्रोसेस है उसको करना होता है। तो उसके बाद आपको जो है यहाँ कंपनी यानी DTDC कंपनी की तरफ से जो है आपको फ्रेंचाइजी मिल जाती है और आपका business जो है वो स्टार्ट हो जाता है।